आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे उन सारी चीज़ों के बारे में जो कि आपको पता होनी चाहिए for the CUET LLM PG 2024 exam. इस एग्जाम में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन से कॉलेज पार्टिसिपेट करते हैं, एग्जाम का पैटर्न क्या है, कौन कौन से सब्जेक्ट्स आते हैं, syllabus क्या है, कॉलेजेस कौन कौन से हैं, किस तरीके से प्लेसमेंट्स हैं, कैसे LLM वर्क करता है, मतलब जितनी चीज़ें आप सोच सकते हो इस एग्जाम से जुड़ी हुई या कॉलेजेस से जुड़ी हुई, सारा का सारा वी विल डिस्कस। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। और उसके साथ ही में अगर आप इस बार एग्जाम की तैयारी कर रहे हो CUET LLM PG की, तो आप हमारा कंप्लीट प्रिपरेशन कोर्स ज्वाइन करिए, जिसमें कि हम लोग आपको पूरा जो 31 सब्जेक्ट्स आपके हैं टोटल में उनकी वीडियो लेक्चर्स दे रहे हैं आपके रिकॉर्डेड फॉर्मेट में। उसके साथ में आपको 30 मॉक पेपर्स भी यहाँ पे मिलेंगे, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स सारे आपको एक्सेसिबल रहेंगे। और जो आपका पार्ट ए वाला पोर्शन है उसका भी पूरा syllabus हम लोग यहाँ पे फॉर्मेट में, स्टडी फॉर्मेट में कवर करके आपको देंगे, रीडिंग फॉर्मेट में आपका रहेगा। इसके लिए आपका कॉस्ट केवल थ्री ट्रिपल नाइन का ये आपका है। तो अगर आपको एनरोल करना है तो आप कमेंट्स जो आपका डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे इसको देख सकते हैं। अब बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हुए पहले डिस्कस कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को। जैसे इस एग्जाम को आपको देने के लिए ना 3 ईयर या फिर जो आपकी 5 ईयर एलएलबी है ना, वो आपकी होनी चाहिए एक रिकॉग्नाइज्ड इंडियन या फिर फॉरेन यूनिवर्सिटी से, जिसका कि एज पर बीसीआई के लिस्ट में अगर नाम है तो आप कर सकते हो। इसमें आपको जो मार्क्स हैं आपका समझ लो एलएलबी के अंदर, ठीक है, ग्रेजुएशन जो होती है 3 ईयर और जो 5 ईयर एलएलबी के मार्क्स हैं, जो इससे पहले ग्रेजुएशन की होगी 3 ईयर के पहले, उससे मतलब नहीं है। एलएलबी के ग्रेजुएशन में 50% यहाँ पे आपका होना चाहिए और 5% का रिलैक्सेशन यहाँ पे S C, S T, P W D, O B C और नॉन क्रीमी लेयर वाले जो आपके कैंडिडेट्स ओबीसी में उनके लिए यहाँ पे दिया है। उसके बाद यहाँ पे जो 10% सीटें हैं वो आपकी रिजर्व है ईडब्ल्यूएस के लिए, twenty percent, twenty seven percent सीटें यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी के लिए रिजर्व है as determined by the central government. और ये डिपेंड करता है फ्रॉम कॉलेज टू कॉलेज कि कहाँ पे ओबीसी रिजर्वेशन है, कहाँ पे नहीं है, कुछ कॉलेजों में है कुछ में नहीं है। उसके बाद 15% यहाँ पे सीट्स आपके एससी कैटेगरी की, 7.5 आपके एसटी कैटेगरी और पीडब्ल्यूडी बीडी स्टूडेंट जो आपके होते हैं आपके, उनके लिए 5% सीटें रिजर्व रहती है। उसके बाद हम लोग बात करें यहाँ पे पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ के बारे में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो इन टोटल 40 से 44 से लेकर 45 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने पिछले साल यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। इस साल की जो लिस्ट है शायद उसमें थोड़ी सी यूनिवर्सिटीज़ ऐड हो, लेकिन जो मेजर यूनिवर्सिटीज़ आपको पता होनी चाहिए वो है आपकी सबसे पहले बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ये अपना एग्जाम इसके थ्रू कंडक्ट करती है CUET के थ्रू। इसके पहले जो इनका एग्जाम था वो अपना 2 साल पहले अपना बीएचयू का खुद का एग्जाम होता था, अब वो CUET के थ्रू होता है। साथ ही में यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, इनका भी एग्जाम अभी से एक साल पहले तक जो आपका था पिछले के पिछले साल का, वो आपका DUET के थ्रू होता था, लेकिन अब वो यहाँ पे होता है CUET के थ्रू ही पूरा पूरा, ठीक है। उसके बाद आपकी बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी भी लखनऊ की काफी अच्छी यूनिवर्सिटी, यहाँ का भी आप देख सकते हो। और लास्ट है आपका central university of south Bihar, यहाँ की भी जो पढ़ाई है यहाँ का भी वो है काफी अच्छा है। तो ये चार यूनिवर्सिटीज है जिनके बारे में आपको अगर टारगेट लेके चलना है कि मुझे अगर यहाँ पे admission लेना है 1 ईयर LLM में, 2 ईयर में या फिर 3 ईयर में, ये चारों यूनिवर्सिटीज अच्छी हैं। बेस्ट ऑफ द बेस्ट अगर बात करें तो केवल दिल्ली यूनिवर्सिटी और बीएचयू ऐसी है जो कि आप कंसिडर करो कि अगर जॉब प्रोस्पेक्ट से आप मान लो चाहते हो कि मुझे अच्छी नौकरी लगे आफ्टर डूइंग माई LLM, तो यहाँ पर इन दोनों से आप जा सकते हो अगर अकेडमिक्स में आपको जाना है तब। उसके बाद हम लोग बात करें कि अगर आप फिर से जैसे मैंने कहा एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आपको हमारी हेल्प चाहिए तो आप हमारे कंप्लीट प्रिपरेशन कोर्स में ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में तो देखिए आपके जो application form है वो अपना फरवरी 2024 तक रिलीज होने का चांस है और अप्लाई करने की लास्ट डेट भी मार्च में किसी महीने में अपना होगा। जो आपका एग्जामिनेशन है उसका यहाँ पे सीवीटी ने अपने कैलेंडर के हिसाब से जो एनटीए ने निकाला है कैलेंडर, उसके हिसाब से 11 मार्च से लेके 28 मार्च 2024 के बीच में ये एग्जाम होने का चांस है। मतलब आपके पास करीब चार से लेके पाँच महीने यहाँ पे टोटल बचे एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। तो कैसे प्रिपेयर करना है, क्या करना है, वो भी अभी हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। इसके अंदर हम थोड़ा सा एग्जाम के पैटर्न को समझने की यहाँ पे कोशिश करें तो देखिए ये आपका ना कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, जहाँ पे आपको कंप्यूटर का कंसोल मिल जाता है, वहाँ पे आपको जो आंसर्स होते हैं उनको मार्क करना होता है। यहाँ पे दो पार्ट्स में पेपर डिवाइडेड होता है। पहला जो पार्ट होता है वो होता है 25 मार्क्स का, जिसमें कि आपकी लैंग्वेज एंड वर्बल एबिलिटी आती है, ठीक है। इसके अंदर आप समझ लीजिए कि आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे अपना इंग्लिश ग्रामर उससे जुड़े हुए वो आपके आएंगे। उसके बाद आपकी जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस यहाँ पे आते हैं। उसके अलावा मैथ्स और क्वांटिटेटिव एबिलिटी जो आपकी होती है, जिसमें कि आपको मैथमेटिक्स के और जो आपके एनालिटिकल स्किल्स और रीजनिंग वाले क्वेश्चन होते हैं वो यहाँ पे होते हैं, थोड़ा सा जीके यहाँ पे होता है। तो ये 25 मार्क्स का पूरा एक यहाँ पे होता है। और फिर इसका जो syllabus है वो यहाँ पे डिफाइन नहीं करा गया है, सीयूईटी के द्वारा, एनटीए के द्वारा नहीं बताया गया है। तो आपको अपना एक गेस लेने के लिए जो syllabus है, हम लोग यहाँ पे जो लॉ का एग्जाम होता है थ्री ईयर वाला उसको लेके चलते हैं, तो उस हिसाब से ये रहता है। उसके बाद जो आपका पार्ट बी है वो है 75 मार्क्स का। इसमें आप ये समझ लीजिए कि जो पूरा आपका लॉ का syllabus है ना, तीन या पांच साल के लॉ का, वो पूरा उठा के इसके अंदर इन्होंने डाल दिया है। तो आपको समझ लीजिए more than thirty one subjects यहाँ पे पढ़ने की जरूरत है। This is what makes this exam a lot difficult, because जो क्वेश्चंस भी होते हैं, अगर आप ये अज्यूम करके चलोगे कि जो मेजर सब्जेक्ट है केवल उसी में से क्वेश्चन आएगा तो मेरे लिए करना आसान होगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो क्वेश्चंस आते हैं वो हर सब्जेक्ट से कभी ज्यादा आ जाएंगे, कॉन्स्टिट्यूशन से कभी ज्यादा आ जाएंगे, सीआरपीसी से कभी किसी से कभी किसी से। तो बैलेंस्ड अप्रोच लेना बड़ा जरूरी यहाँ पे हो जाता है इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए। तो इसीलिए टाइम पूरा आपको लेके चलना पड़ेगा चार से पांच महीने का एग्जाम की तैयारी करने के लिए। और आपका अगर आपको बीएचयू या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी चाहिए तो कम से कम 240 मार्क्स अगर आप लेके आ रहे हो तब मैं कहूंगा कि एक सेफ स्कोर है कि आपका admission वहां पे जनरल कैटेगरी में हो जाएगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो देखो भैया हंड्रेड क्वेश्चंस यहाँ पे होते हैं और यहाँ पे टोटल जो मार्क्स होते हैं वो होते हैं 400 मैक्सिमम जो कि आप पा सकते हो। आउट ऑफ बैच 240 मैंने आपको रिकमेंड करा है। अब यहाँ पे अगर आप एक क्वेश्चन सही करोगे तो चार मार्क्स मिलेंगे, एक क्वेश्चन गलत करोगे तो वन मार्क्स आपको डिडक्ट होगा। और ये जो पेपर है ये दो भाषाओं में होता है, इंग्लिश में होता है और हिंदी में होता है। साथ ही में दो घंटे का टाइम आपको मिलता है इस पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए, ठीक है, मतलब वन मिनट पर क्वेश्चन, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग बात करें यहाँ पे एक्सपेक्टेड सब्जेक्ट्स के अंदर पार्ट बी के, कि भाई कितने क्वेश्चंस यहाँ पे आने का चांस है और जब आपका लास्ट ईयर पेपर हुआ उसमें कितने क्वेश्चंस किस सब्जेक्ट के हैं, वो अगर हम लोग डिस्कस करें तो देखो भैया, सबसे बड़ा सरप्राइज़ यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का था। एक्सपेक्टेड था सात क्वेश्चन आ गए चौदह क्वेश्चन। आईपीसी का छह था, दो आ गए। कंपनी लॉ का पाँच था, एक आया। सीआर सीपीसी की अगर बात करें, चार एक्सपेक्टेड था, दो आया। लेबर लॉ में से एक भी नहीं आया आईपीआर में चार था, दो आया। फिर जो उल्टा पड़ा वो था कि लॉ ऑफ़ टॉर्ट्स में तीन एक्सपेक्टेड थे, पाँच आया। ठीक है? उसके बाद जूरिस्प्रूडेंस में अगर आप देखोगे, हम लोगों ने एक्सपेक्ट करा था दो क्वेश्चन आ गए आठ क्वेश्चन। इंटरनेशनल लॉ के अंदर दो एक्सपेक्ट किए थे, आ गए चार क्वेश्चन। ऐसी एविडेंस लॉ के अंदर दो एक्सपेक्ट किए थे, आगे चार क्वेश्चन। और इसके अलावा आप देखो क्रिमिनोलॉजी में से दो एक्सपेक्ट किए थे, चार क्वेश्चन आ गए। तो इस तरीके से ये जो पूरा आप चार्ट समझ लो ना कि इतने सारे सब्जेक्ट्स इसमें कुछ सब्जेक्ट्स तो ऐसे भी हैं जो कि एग्ज़ाम में आए नहीं थे, syllabus में दिए हुए तो हम लोग थोड़ा सा मेंशन नहीं करा है। एक्सपेक्टेड उसमें से भी एक एक क्वेश्चन होता है, उसके लिए जो syllabus होगा उसका डिस्क्रिप्शन हम लोग लिंक में नीचे में आपको दे देंगे, आप पूरा syllabus देख सकते हो। लेकिन आप फंडामेंटली ये समझ के चलो कि पूरा syllabus जो लॉ का होता है वो आपको पढ़ के जाना है। और बेस्ट पार्ट ये है कि यहाँ पे सीवीटी ने अपनी तरफ़ से पूरा syllabus डिफाइन कर दिया है हमारे लिए कि भाई ये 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 टॉपिक तुमको पढ़ के जाना है, तो उन सारे टॉपिक्स को आप जाओ, आप पढ़ लो, आराम से उसके एमसीक्यूज लगा लो, ये एग्ज़ाम आपका आराम से निकल जाएगा। फिर जब आप बात करते हो पार्ट ए की इस एग्ज़ाम के लिए कि भाई पार्ट ए में मुझे क्या प्रिपेयर करना है, तो उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा जहाँ पर मैं पार्ट ए को सेपरेटली डिस्कस करूँगा कि इंग्लिश वाले पोर्शन में, मैथ्स वाले पोर्शन में, लॉजिकल रीजनिंग वाले पोर्शन में, आपके जीएस वाले पोर्शन में क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, किस तरीके से उसको अप्रोच करना है, वो सारी बातें मैं करूँगा यहाँ पर। उसको आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर अगर मैं आगे बात करूँ कि इन सब्जेक्ट्स की आप तैयारी अगर करना चाह रहे हो तो आप किस तरीके से करोगे, तो उसके लिए आप मुझे कमेंट्स नीचे बताइए, उसके लिए भी मैं एक सेपरेट वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा। लेकिन अगर मैं ब्रीफ में बात करूँ तो देर आर सर्टेन सब्जेक्ट्स जिसमें कि आपको सबसे ज्यादा ध्यान देने की यहाँ पे जरूरत है, जो हमें ट्रेंड समझ में आता है, वो है आपके constitutional law without a doubt. उसके बाद आप ये समझ लीजिए कि यहाँ पर आपका जूरिस्प्रूडेंस, इंटरनेशनल लॉ, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है, दो सब्जेक्ट्स है जिसमें कि अच्छी कमांड चाहिए। फिर आपके जो ट्रेडिशनल सब्जेक्ट्स है जैसे कि लॉ ऑफ टॉर्ट्स हो गया, आपका सीआरपीसी हो गया, आईपीसी हो गया, ये ऐसे क्वेश्चन मतलब सब्जेक्ट्स हैं जिसमें से क्वेश्चन आने का चांस हमेशा रहता है। सीपीसी हो गया, इसमें से भी क्वेश्चन आने का हमेशा चांस रहता है। तो इन सब्जेक्ट्स को तो आपको करना ही है, लेकिन इसके साथ में जो जो टॉपिक्स यहाँ पे दिए हुए हैं उनको भी आपको करना है syllabus के अंदर। और इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि जो हमारा कोर्स है कंप्लीट प्रिपरेशन वाला, उसके अंदर हम लोग सारे के सारे सब्जेक्ट्स, ये काम और कोई कोचिंग नहीं करी, केवल हम ही लोग कर रहे हैं कि सारे सब्जेक्ट्स आपको वीडियो लेक्चर फॉर्मेट में यहाँ पे पढ़ाए जाएँगे। तो आप आइए, एनरोल करिए, सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्स और सबके नोट्स आपको हम लोग प्रोवाइड करेंगे। तो आपका झंझट पूरा जो है ना कि मैं कहाँ से पढ़ूँगा, क्या करूँगा, वो झंझट हम लोग पूरा यहाँ पे खत्म कर देंगे। तो अगर आपको एनरोल करना है तो डेफिनेटली आप चेकआउट यहाँ पे कर सकते हो। Apart from that, I wish the very very best of luck for your future success for this exam. Bye.